Hai Garmi short story Hindustani. हाय गर्मी का नारा बुलंद करता हुआ मैं कमरे में दाखिल हुआ। गर्मी तो बेशक बेतहाशा पड़ रही थी, मगर गर्मी के मौसम में सहरा का सूरज बर्फ तो बरसाने से रहा। शुरू शुरू में जब मैं इस शहर में नया आया था तो मुझे बड़ी उलझन होती थी कि यहां लोग बात शुरू गर्मी से करते हैं और खत्म गर्मी पर। कुछ इसी तरह जैसे बंबई में हम दूरियों से बात शुरू करके वक्त की कमी पर खत्म किया करते थे। याद है मुझे वो दिन, हर नया शख्स मुझसे यह जरूर पूछता कि मैं कहां रहता हूं। जब मैं जवाबन वाशी कहता तो यकीनी तौर पर सवाल करने वाले के होंठ गोल हो जाते और फिर हम एक दूसरे के साथ हमदर्दी जताते जताते दोस्त बन जाते। अरे मैं आखिर घूम फिर कर बंबई पर ही आकर क्यों अटक जाता हूं? मैं यह क्यों भूल जाता हूं कि अब मैं बंबई में नहीं, खलीज फारस या खलीज अरबी में रिहाइश पजीर हूं। हाँ, तो मैं गर्मी की बात कर रहा था। यहां का मौसम कम से कम तीन माह से तो खासा गर्म चल रहा था। गर्मी तो इस खित्ते में सदा से बहुत पड़ती आई है और जो लोग आजकल यहां आबाद हैं वो इससे सड़ी गर्मियां भी झेल चुके हैं। मगर शायद उस वक्त जबकि एयर कंडीशनर हर खास आम को मयस्सर न थे। तीन माह के अंदर अंदर मेरे ऐश भी ज़रूरियात बन गए और मुझे भी अस्सलामु अलैकुम के साथ हाय गर्मी जोड़ने में महारत हासिल हो गई।
मेरे साथ यह एक बड़ा ऐब है। मैं बात बहुत घुमा फिरा कर करता हूँ। अब भला बताएँ, यह भी कोई तरीका है कि इतना कुछ लिख डाला और खड़ा अभी तक वही कमरे की चौखट पर हूँ? यह जिसे मैं कमरा कह रहा हूँ, यह दरअसल मेरा ऑफिस है। बाकी बिल्डिंग से अलग थलग एक छोटे से कोने में एक छोटा सा कमरा। मेरे अलावा पाँच और हम उम्र इसी कमरे में अपनी एक तिहाई जिंदगी गुजारते हैं। साहब लोग कम ही इस तरफ आते हैं और काम से फारिग होने के बाद हम लोगों का वक्त हमारा अपना होता है। मैं अंदर दाखिल हुआ तो देखा कि सब लोग, एक बंगाली, दो hindustani और दो pakistani, एक मेज को घेरे खड़े हैं। वालेकुम और वाकई के बाद परवेज ने मेरी मालूमात में इजाफा किया। मेज पर एक परिंदा रखा था। तीन लोग इस बात पर मुत्तफिक थे कि वो बटेर है और दो इस बात पर कि वो तीतर है। मेरी राय ली गई। हर मौजू की तरह इस मौजू पर भी मेरी मालूमात बहुत महदूद हैं। कम ही होते हैं ऐसे लोग जिन्हें अपनी हुदूद का एहसास होता है और गम होता है। ज्यादातर तो उन पर फख्र करते हैं। मैं अभी तक ये पता न कर पाया था कि मैं किस ज़मरे में आता हूँ। मेरे ख्याल से तो ये न तीतर है न बटेर। बटेर इतनी बड़ी होती नहीं और तीतर इस खित्ते में मेरी मालूमात के मुताबिक पाया नहीं जाता। अब आपको मालूमात ना होने से यह तीतर गायब तो नहीं हो जाएगा। जब ये तीतर यहाँ मौजूद है तो आप किस तरह ये कह सकते हैं कि ये यहाँ नहीं पाया जाता? कुछ 10-15 मिनट की हुज्जत के बाद पाठक ने अपनी दानिस्त में मसले का कुल हल पेश किया। काई को लफड़ा करता रे, कोई ने घर में रख ले लिया होगा, इधरीच से निकला उधरीच से निकला होएगा।
तीतर और पालतू, कुछ बात समझ में नहीं आती। मुझे तो लगता है कि ये कोई मौसमी परिंदा है जो इस खित्ते से इन दिनों गुजरता है और तीतर तो माइग्रेशन करता नहीं। इस आखिरी जुमले के बारे में मुझे आज तक पता नहीं चला कि सही है या गलत। बहरहाल उसके सही या गलत होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जल्द ही राशिद ने मेरे तीनों जुमले गलत साबित कर दिखाए। बात चलती रही और फजा गर्म से गर्म तर होती गई। तीतर कैंप वालों ने पूरी कोशिश कर डाली कि मैं उनमें शामिल हो जाऊं, मगर बटेर कैंप वालों ने मुझे हवा ही में मुअल्लक रहने पर मजबूर कर दिया। जब तक मैं गैर जानिबदार रहा, उनकी अक्सरियत रही और वो तीतर बटेर बना रहा। मगर बिल आखिर राशिद ने तुरुप चाल चल ही दी। आप यह कहते हैं कि ये तीतर है ना बटेर, तो फिर ये है क्या? जरा देर चुप रहने के बाद मैंने कहा, भाई मुझे नहीं मालूम, मगर हमको मालूम है कि ये तीतर है या बटेर। राशिद ने पैंतरा बदला, इन दोनों के अलावा और कुछ हो ही नहीं सकता। क्यों भाइयों? चार हाए और बेशक सुनाई दिए। अब तिरासी फीसद अक्सरियत से तो कानून भी सर के बल खड़ा किया जा सकता है। बेचारे हकायक का क्या शुमार। मैंने घबराकर हथियार डाल दिए। चलें, अब अगर ये तीतर और बटेर के अलावा कुछ हो ही नहीं सकता तो फिर मैं अपना वोट तीतर के हक में डालता हूं। पहले जो दस बार कह चुका था कि बटेर इतनी बड़ी होती नहीं, और न सिर्फ कह चुका था बल्कि साबित भी कर चुका था, फिर अब ये कैसे कह देता कि वो बटेर है? राशिद मुझे कच्चा ही चबा जाता। उधर बटेर के कैंप में हलचल मच गई। वो तो अपनी जीत यकीनी समझे हुए थे। अब उनकी समझ में राशिद की चाल आई, पर अब पछताने से क्या होता है जब तीतर चुग गए खेत।
बाबू मोशाय जो बटेर कैंप से मुंसलिक थे, अब तक बहुत गर्म हो चुके थे। मैं क्योंकि आज फिर एक लड़ाई न देखना चाहता था, बात पलटने की कोशिश करने लगा। यार, खाने के बाद कुछ मीठा नहीं खाया। चलो, रहीम चाचा की दुकान से रसगुल्ले लेकर आते हैं। मौलवी अब्दुल रहीम नवाखाली से भागे तो यहीं आकर रुके थे। एक शेख साहब ने तरस खाकर अपने घर काम पर रख लिया था और अब भी हलवियात वतनी की मिठाइयों में उनकी मोहब्बत और उनके पसीने का बराबरी का हिस्सा था। अब्दुल गफूर चौधरी, जिन्हें सब ऑफ़िस वाले बाबू मोशाय के नाम से याद करते थे, रहीम चाचा की मिठाइयों के बहुत गिरवीदा थे। प्लेट भर रसगुल्ले बाबू मोशाय के चेहरे पर घंटों तक कौसे कज़ा बिखेरते रहते थे। मगर आज वो वाकई गुस्से में थे। गोली मारो चाचा को और चाचा के रोशोगोला को। पहले सीरिया की बात पूरी करो। चलो यार, गुस्सा मत करो। मैं इसको आधा तीतर, आधा बटेर मानने पर तैयार हूँ। बाबू मोशाय ने मेरे चेहरे पर एक नज़र डाली। अगर मेरे पेट में हँसी के जो फव्वारे चल रहे थे, कुछ उछलकर चेहरे पर आ गए होते तो आज मेरी शामत थी। बाकी लोग भी मौके की नजाकत भांप कर चुप हो रहे और बिलाखिर सब इस बात पर मुत्तफिक हो गए कि आधा तीतर और आधा बटेर है। इस सवाल से निपटने के बाद मुझे यह फ़िक्र लाहक हुई कि यह परिंदा यहाँ पहुँचा क्यों कर? इस्तिफसार पर पता चला कि परवेज के छोटे भाई को ये कहीं पड़ा मिला था। वो उठाकर उसे घर ले आया था। बेचारे की एक टांग टूट गई थी और जोड़ पर से हड्डी बिल्कुल अलग हो गई थी। परवेज का कहना था कि ये परिंदे बड़े लड़ाकू होते हैं और किसी परिंदे से लड़ते लड़ते ही उसकी यह हालत हुई होगी। उनसे तो ना कहा, मगर दिल में मैंने ये ज़रूर सोचा कि अगर किसी परिंदे से वो लड़ा होता तो कहीं तो कोई निशान होता, कोई पर नुचा होता, कहीं खून निकला होता। इस तरह से टांग अलग तो उसी वक्त हो सकती है जब किसी चीज़ में उसकी टांग फंसी हो और उड़ने की जद्दोजहद या खींचने में किसी झटके ने उसे इस हाल पर पहुँचा दिया हो।
कुछ अजब नहीं कि वो चीज़ उसकी टांग में बांधी गई सुतली हो। और परवेज के भाइयों को मैं खूब पहचानता हूँ। खैर जनाब, तो टूटी किसी भी तरह हो, उस परिंदे की रसाई परवेज मियाँ तक हुई और वो उसको लेकर जानवरों के अस्पताल पहुँचे, जो शोबा छोटे जानवरों और परिंदों के इलाज के लिए मखसूस था, वहाँ ताला पड़ा हुआ था। किसी घोड़े और ऊँट के डॉक्टर ने उसका मुआयना किया और इस नतीजे पर पहुँचा कि उसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता। नतीजतन पट्टी करने के लिए उन्होंने वो परिंदा एक सफ़ाई वाले को थमा दिया और ख़ुद किसी शेख के ऊँट की पुरसिश को चले गए। न जाने उस बेचारे में जान ही बाकी न थी या उसने खुद को तकदीर के हवाले कर दिया था, मगर बकौल परवेज उसने सारे मरहले के दौरान फड़फड़ाना तक मुनासिब न समझा। पट्टी करवाकर वो उसको ऑफ़िस ही ले आए थे। यहाँ सब लोग मिलकर इस नतीजे पर पहुँचे पहुँचे थे कि सफ़ाई वाले ने उसकी पट्टी बहुत ज़्यादा कसकर बांधी है और उससे उसका दौरान खून रुक गया है। लिहाजा सबने मिलकर फिर से उसकी पट्टी करने का प्लान बनाया था। मगर आने के, यानी मेरे आने के पहले पट्टी खुल तो चुकी थी, मगर अब किसी से बंद न पा रही थी। मुझे दावत दी गई। कुछ देर मैंने कोशिश की और हार गया। इस सब के दौरान वो बेचारा परिंदा खामोश यूँ हमें तकता रहा, जैसे वो हमें इस फन में तरबियत देने ही के लिए पैदा हुआ हो। बाबू मोशाय का मूड अब तक ठीक हो चुका था और वो अपनी आदत के मुताबिक बात बेबात कहकहे लगा रहे थे। अब यह तो मैं नहीं जानता कि कौन सी बात कहकहा लगाने लायक होती है और कौन सी नहीं, बल्कि अक्सर मैं खुद भी जब करने को और कुछ नहीं होता तो कहकहे लगाया करता हूँ, मगर उस वक्त न जाने क्यों मुझे उनके कहकहे बहुत जहरीले लग रहे थे। बेचारा परिंदा, उसकी काली काली गहरी आँखें शायद मुझसे कुछ कहने की कोशिश कर रही थीं। क्या कह रही थीं यह तो मुझे नहीं मालूम। हाँ, यह ज़रूर मालूम है कि वो खुद रहमी का पैगाम न था। अब भी अक्सर अकेले में मुझे उसकी वो आँखें याद आ जाया करती हैं।
बाबू मोशाय कोई किस्सा सुना रहे थे। इख्तिताम पर एक कहकहा पड़ा। पता चला कि किसी कुत्ते का किस्सा था। जब वो छोटे थे तो उनको और उनके कुछ दोस्तों को किसी कुत्ते से कुछ दुश्मनी हो गई थी और सबने मिलकर उसे इस कदर मारा कि वो चलने के लायक भी न रहा। लेकिन फिर शायद अपने किए पर उन्हें कुछ पछतावा हुआ और सब दोस्तों ने मिलकर उसके लिए कोई अच्छा काम करने का तोहैया किया। कुछ और समझ में ना आया तो उन्होंने सोचा कि उसकी आखिरी रसूमात अदा करके उसके लिए जन्नत का रास्ता हमवार कर दिया जाए। ज़मीन खोदी गई और उसे ज़िंदा ही अंदर उतार दिया गया। नमाज़ फातिहा से फारिग हो, सब खुश खुश दिल में एक बहुत पाक जज्बा लिए घर लौट आए। हाँ तो मैं क्या कह रहा था? हमको एक टांग पर पट्टी बांधना बहुत मुश्किल हो रहा था, लिहाजा दोनों टांगों पर इकट्ठा पट्टी बाँध दी गई और अपने आमाल की किताब में एक और अच्छा काम लिखवा कर हम सब नचीत हुए। सब अपने अपने कामों में लग गए और रात परवेज उस परिंदे को अपने घर ले गए। अगले दिन मैं ऑफ़िस न जा सका। तीसरे दिन जब पहुँचा तो सबसे पहले परवेज से उस परिंदे के बारे में पूछा। वो असल में रात को तो ठीक रहा, सुबह धूप दिखाने के लिए चिंकू और उमर उसको लेकर ऊपर छत पर चले गए थे। वहाँ उनका झगड़ा हो गया और उस चक्कर में वो उसे वहीं भूल आए। दोपहर में जब याद आई और वो ऊपर पहुँचे तो वो मरा हुआ मिला। हम क्या करें? हम सबने तो पूरी कोशिश की थी कि वो ठीक हो जाए। अब यहाँ गर्मी होती ही इस कदर है, कोई क्या करे? और मैं हाय गर्मी का नारा लगाता हुआ कमरे से बाहर निकल गया।